हे दोस्तों, मैं vishwajeet आप सबका स्वागत करता हूँ SmartDrive के इस नए एपिसोड में। तो जैसे कि हमने पहले भी dashboard mat के बारे में डिस्कस किया था, तो आज हम देखने वाले हैं कि polarized sunglasses dashboard mat से कितने अलग है। ये आपका चॉइस रहेगा कि आप इनमें से कौन सा यूज़ करना चाहते हैं या फिर जैसे मैं दोनों भी यूज़ करता हूँ वैसे आप करना चाहते हैं। सो प्लीज़ अगर आप dashboard mat मिस कर चुके हैं तो उसके वीडियोस भी Description में दिए हुए हैं। तो अभी शुरू करेंगे dashboard mat versus polarized sunglasses. दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि जब हम गाड़ी चला रहे थे सनी डे में या फिर क्लाउडी रेनी डेज में, तो एक डैशबोर्ड का एक glare हमेशा कांच पे रिफ्लेक्ट होते रहता है। सो इससे हाइलाइट्स ज़्यादा बूम हो जाते हैं और कॉन्ट्रास्ट ख़त्म हो जाता है। तो इसमें ड्राइविंग के लॉन्ग ड्यूरेशंस में बहुत ज़्यादा आंखें थकना या फिर थोड़ी सी दिक्कत होना बारीक चीज़ें देखने के लिए, ये चीज़ें होती है। तो हम ये glare कैसे हटा सकते हैं, इसलिए हमने dashboard mat एक बनाया है और उसका अच्छा रिस्पॉन्स आया है। पर अभी बहुत से जो हमारे व्यूवर्स हैं वो और भी बोल रहे हैं कि polarized sunglasses भी सेम काम करते हैं और dashboard mat के अलावा आप polarized sunglasses भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि हम सभी जानते हैं polarized sunglasses बहुत ही महंगे होते हैं और इसमें यूज़ होती है स्पेशल टेक्नोलॉजी जिससे कि रिफ्लेक्टेड लाइट जो है वो आपके आंखों तक नहीं पहुंचती है, जिससे कि glare फ्री vision आपको मिल जाता है। अभी बात करेंगे dashboard mat versus anti glare sunglasses की। तो आइए देखेंगे ये जो ग्रीटिंग कार्ड है ये अभी dashboard mat से कितना क्लियर दिख रहा है। अब ये dashboard mat निकाल लेंगे। ये ओरिजिनल glare है जो सामने से आ रहा है। मैंने अच्छी क्लैरिटी आने के लिए पीछे एक ब्लैक कर्टन लगाया है जो आपको समझ में आ जाए कितना glare मिनिमाइज हो रहा है। अभी ये डार्क कलर जो ग्रीटिंग कार्ड है उसको आपको ठीक से देखना है, that, that will be the challenge. और ये ड्राइवर व्यू है जैसे कि आप देख पा रहे हैं।
अभी मैं आपको तीनों चीज़ें, जैसे कि विदाउट एनी एक्सेसरीज कितना glare हो रहा है, ये डैशबोर्ड का glare है, उसके बाद पोलराइजर लेंस है, उससे देखिए ग्रीटिंग कार्ड बहुत ही अच्छा दिख रहा है, बट आपको यहाँ पे आपको यहाँ पे दिख रहा है कि ये जो ये सेक्शन है यहाँ पे इसका ग्लो आ ही रहा है, और जो आपके ग्रिल्स है सामने वाले वेंटिलेशन ग्रिल्स, वो भी आपको थोड़े-थोड़े दिखाई दे रहे हैं। जैसे कि मैं जूम करता हूँ थोड़ा, आप देख सकते हैं यहाँ पे ग्रिल्स अभी भी दिखाई दे रहे हैं। तो पोलराइजर sunglasses से ये पूरी तरह मिनिमाइज नहीं हो पाता है। अब ये मेरे प्रॉपर sunglasses है, वो भी लगा के देखेंगे एक बार। ये ज़्यादा डार्क शेड में है, बट इससे भी आपको थोड़े-थोड़े ग्रिल्स यहाँ पे दिखाई दे रहे होंगे। तो गड़बड़ एक होती है कि पोलराइजर sunglasses जब भी आप यूज़ करते हैं तो रात के समय यूज़ करना बहुत ही हार्मफुल होता है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं ग्रिल ना के बराबर हो गई है, ये देखिए। तो पोलराइजर sunglasses सच में अच्छा इफेक्ट देते हैं और ये थ्रू आउट देते हैं रोड पे भी और आपके साइड मिरर के भी लिए भी, बट इनका एक प्रॉब्लम है कि ये डार्क शेड में है। जो आइए अभी देखेंगे dashboard mat. जैसे कि आप अभी देख पा रहे हैं ये थोड़ा सा यूज्ड वेलवेट है, इसलिए एक साल बाद ये आपका इसका रिव्यू आ रहा है। पर जैसे कि आप देख पा रहे हैं ग्रिल में, इसमें ग्रिल का कुछ भी रिफ्लेक्शन नहीं आता है और जो ग्रीटिंग कार्ड है वो परफेक्टली दिन हो या रात हो आपको अच्छे से दिखाई देगा। तो ये बहुत ही इफेक्टिव है। आपने ज़रूर dashboard mat और उसके साथ polarized sunglasses, इसका कॉम्बिनेशन अगर आप यूज़ करेंगे तो आपको glare फ्री vision मिलेगा और रात में आप अगर ये निकाल भी देंगे तो आपको अच्छे से vision मिल ही रहा है, ग्रीटिंग कार्ड पूरा ही दिखाई दे, दे रहा है। जैसे कि आप देख सकते हैं आप विजिबिलिटी में कितना डिफरेंस आ रहा है। हमेशा ध्यान में रखिए कि ये आपकी सुविधा के लिए है, आपकी आंखें कम थकेंगी तो आप ज़्यादा देर अच्छे से कन्वीनियंटली ड्राइव कर सकेंगे। तो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मैं vishwajeet आप सबसे अभी विदा लूँगा। धन्यवाद।